हैं यह कि dijए इअद यह वीडियो अपने जो पहले वीडियो में आपने इखा के पेशेंट को सिदह लेटापर जो जह थे कiquer 260 प्राइश करते हैं तो कौन-कौन जो लेटा कर जो treatment उसके बैक पे दिये जाते हैं वह पेशनों वो ट्रीट्मेंट के पॉइंट्स आपको अभी इस वीडियो में दिखाएंगे तो आप देखें किस तरह से पेशन के बैक पे यानि कि पेशन को लगाएंगे इस तरह से दोनों हाथ इस तरह से रखेंगे तो ADR treatment देने के लिए जो solder blade plates होती हैं यहाँ पे न यह इसके निच्चे थोड़ा सा कंदे से थोड़ा सा निच्चे यहाँ पे इस तरह हाथ को रखेंगे दोनों हाथों को एक साथ और अंदर से बाहर की तरफ 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यह हो गया इसको दो बार देते हैं फिर दो बार देंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यह हो गया आपका ADR treatment अगला treatment है sweat sweat treatment कैसे देना है कि जो आपका solder blade plate है जो आपके देखो कौन जो बगल है जो अंडर आम से हैं इसके बिलुकुँद सामने यहाँ पे दोनों हाथ इस तरह से रखेंगे रीडी की हेटडी के दोनों तरफ रीडी के ऊपर नहीं रखना है रीडी की हेटडी के दोनों तरफ इस पाइनल कोड के दोनों तरफ ऐसे हाथ रखेंगे और इसको अच्छे से दबागे हलक आगे की तरफ हलका हलका जर्क यानि की जटका देना है वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, शिक्स यह होगे स्वेट पॉइंट शिक्स स्वेट देते हैं तो यह स्वेट पॉइंट हो गया अगर हमाँ पर हमने लेप स्वेट देना है तो क्या करना है कि रीडी की जो हडडी है इसके सिर्फ लेप साइड वाला हाथ हमने रखना है दूसरा हाथ इसके उपर रखेंगे और हलका हलका विजितर वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, शिक्स इसी तरह से गर राइट स्वेट देना है तो रीडी के राइट साइड में हाथ रखेंगे और वाण, टू, थ्री, फोर, फाइव, शिक्स तो यह हमने सिखा स्वेट पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट अब बैक एरो, बैक एरो कैसे देना है जो उन्हों स्वोडर ब्लेड प्लेट्स जो है इन्हें के ऊपर देना है कैसे देना देखो 1-2-3-1-2-3-1-2-3 other side 1-2-3-1-2-3-1-2-3 फिर दुबारा देंगे 1-2-3-1-2-3-1-2-3 1-2-3-1-2-3-1-2-3 यह है back arrow अगला point है h arrow h arrow देखेंगे किस सरह से जैसे में sweat में जटका दिया था इसमें जटका नहीं देना है आगे की तरफ जाना है वान टू थ्री यह होगा आपका वन एच एरो इसके बाद देंगे हम ओंदा इस्पाइन के नाम से हमने समझ जाने जी ओंदा इस्पाइन का मतलुत है इस्पाइन के ऊपर तो हमने क्या करना इस तरह से उंग्लियों को लेना इस्पाइन जो उपर रखना है और निच्छे से तरफ चलेंगे वान उपर से निच्छे यह होगा वन ओंदा इस्पाइन तो हम टैन देंगे इस तरह से देंगे वान टू थ्री पॉर पाइव सिक्स सेवन एट नाइन तैन उसके बाद अगला पॉइंट है बिसाइट देस्पाइन का भी नाम से बता चलना चाहिए स्पाइन के दोनों तरफ दो उंगलियों के इस तरह से रखेंगे और निच्छे से उपर और उपर से निच्छ एक दरफ वान टू थ्री पॉर पाइव यह होगा फाइव बिसाइड से स्पाइन आप उसके बाद आता है रांड आरो या रांड आरो यानिकी इस्पाइन के तो उपर से नीचे चलेंगे पहले तो उपर से इस पाइन के राइट साइड से नीचे एक दो फॉक्ण इह पर पोड़िये धेप क्या पर आपने क्षेक करें अनुष के दोनें तरफ अधा इच धूर दोना उटो की सहीता से आपने यह पूंट दबाना दबाओ बहुत ज्यादा पी निहीं सब कोई बनाना साइड में तू यह तीन तीन सेगंड के लिए आपने रखना है को चोटे पॉइंट बनाने लंबर में पूरे में अवंचे लेगें फाइल सब इस तरह से निच्छे दरफ चलना थीन-3 सेगंड के लिए होल्ड करना है कि यह आपका बैक पॉइंट होगा कि इसके बाद देते हैं एल फॉर एल फाइव डिसाई है तो रहे एल फॉर एल फाइव डिसाई किस तरह से देंगे कि 20-25 बार तक हम एल फॉर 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 फाइव डिसाई करेंगे यह अगला पॉइंट हम देंगे पैक्सर पॉइंट फैक्सर पॉइंट 123 तो इस तरह इसमें किस तरह से देंगे निक्षे लगाएंगे और यह जो बिद्नाप लगाल आतवि इस तरह से आप क्यो छैण ने कि अिच्छे की निक्षे को फिर दुबारा है ऐसे ही तो इस तरह से तीन से चार बार इस तरह से यह करेंगे तो यह होता आपका फैक्चर पॉइंट उसके बाद आता है 123 123 में क्या करना है हिप से चलते हुए जाना नीचे की तरफ और जब हिप से नीचे चलेंगे तो की पिestजान को बोला है कि पीछे से पैर उपर उठाएंगे कि तरह चलेंगे कि म्यम् disruption फिर दोबारा हिवर से देंगे में पैर उपर क्यों हे नीचे फिर उपर नीचे यह होगा आपका वन टू त्री अगला ट्रीटमेंट है बोटम ओफीट की तरह से देना है पेशंट को उल्टा लेटा आगे पेशंट के एक तक्या गुटने के निचे आएगा दूसरा तक्या आपका पंजो के निचे आएगा पंजो के बीच का जो इस ध्यान रखना करना चीए इसको तो पहले क्या करेंगे पहले पेशंट के बिल्कु सिद्धे रहेंगे सिद्धे बंजो में नीचे से उपर की तरफ हलकालका दबाओ देके चलना है बहुत ज्यादा जोड़ से पेशंट के नहीं दबाना है नहीं तो दर्द बढ़ जाएगा नीचे से कि एक साइड में तर्न करा लेंगे दोन्नों पंजए एक ही साइड में तरन होगे यह ज्यान दे पहले इस पैर पर करेंगे दोन नों पैरों से एक साथ छोट-छोट पूंट बनाते हैं नीचे से उपर की तरफ जाएंगे गुटने की जोंट के दबाव नहीं पटना चीए ध्यान लगना है फिर वापीस निच्छे छोटे-छोटे कुइंट बनाते हैं नीचे से चोट-छोटे बनाते में उपर फिर दूसरे पेर भी इसी तरह से प्रेसर बहुत हलका रखना है पूरा प्रेसर अपना कुर्शियों पर मैनेज करके चलना है पेशन्ट के पैरों पर ज्यादा दबाव नहीं आना चीए नहीं तो दर्द बढ़ जाएगा जितना पेशन्ट सेहन कर सकता सिर् कर देंगे जाने रहे निचे से ऊपर आ कि वाकर निचे मिडें अपर दीरे-दीरे होट छोट चोट छोट ट पॉइंट बना कि साथ 친 पार करेंगे दूसरे हैं इसी तरह से हुआ हि पंज को वापिस पंजे सी देख रहे हैं है ज़ि dell有點 कि ए कि नीचे से अपर दोन halves wood ख़दशे चोटे पंट बनाते वें हो नीच्छे से ऊपर की तरफ चलना हैं उपर से नीच्छे नहीं चलना है सिर्फ नीचे से उपर की तरफ ही चलना है उसके बाद थोड़ा सा इसको इस तरह से रफिंग कर देंगे ताकि जो पिंड्लियों में दबाने की विज़े से दर्द होता हो थोड़ इसी पिंड्लियां रिलैक्स हो जाएंगी कि अगला पॉंट को थोड़न से देखेंगे कि स کہना पेशन को इस तरह सो लटा लेष्चे दो तकी लगा लेंगे पेशन्ट का पैर बिल्कु तबब इस से पर बहु ब्लख्य को सीथे जाएं और जो हमारी 20 नंटे से तरह से आप इसका प्रेसर थोड़ा थोड़ा धीर दीरे बढ़ाते वह जाना जहां तक पेषयंट सेहन करने सिर उतना ही प्रेसर बढ़ाना है फिर थोड़ा से निच्चे बिल्कुल मिडल में बिल्कुल बीच ऑफ इस एक आपके दाना है हलक हलका प्रेसर बढ़ाते जाएंगे लेकिन प्रेसर सिर्फ वहीं तक बढ़ाना जहां तक पेशंट सेहन कर सकते बहुत ज्यादा तेज नहीं दबाना है कि फिर फोटा नीचे आएंगे और का यह 3-4 यह सकते हैं इसमें ने से उपर उपर बना सकते हैं तो 5 घुटणे को झोड़ेस निचे आएंगे सबTF बनाना है और इसको दबाना है को देरे फ़लते दोड़ी पैसर बढ़ाएंगा फिर दीरे दीरे तर आपने प्रेसर बढ़ाना वो फिर हम थी तरह से शार से पॉइंच को इसमें क्सक्री सुल थे देना लाइसों पर दोड़ ये ग्icus कर सकते हैं का है यह करने के बाद में आपने क्या कर ना है पैयरों से लगार को पांच से दबार इस window को पैरों को उसर्षम फान से लगार और हो जिस पैर में सैटिका का दर्द जाद हो रहा हूं उसी पैर में आपने ट्रेटमेंट दे सकते हैं करेंगे इस तरह से रख करना है अगला पॉइंट है ट्राइंगल कैसे देंगे देखो यह लंबर है लंबर से निचे सैक्रम का इसा होता से लेकर पांच वर्टिब्र तो हमने चो ट्रेंगल पॉइंट बनाना वह एस फाइव एस थ्री और एस वन में बनाना है तो यहां पर आएगा एस फाइव थोड़ा उपर जाएंगे एस थ्री और जो एस वन आएगा वह बिल्कुल आपका यहां जोइंट पर आएगा जो इसके पास में आपका एस वन आएगा दुबारा ध्यान से देखेंगे यह आपका एस फाइफ एस थ्री और यह एस बाहर की तरफ जाना हमने इस तरह वी की थी तरएफ़ी है मनें पॉइंट बनाना आए बाण टू और यह थ्री यह आपका ट्रेंगल कोएंट होगे कि त्रेंगल में बनाते नहीं इस तरह से तो यह इसको ट्रा क्रेंगल कोन्ट बोलते हैं आगला पॉइंट हैस पोर और यहां पह्ताइज हैंट तो पाइज निक 4 यह 2S4S5 हो गया तो इसको जो है हम 8D से भी दे सकते हैं और अगर आप अमुठे से दे रहे हैं तो अच्छे तरह से दबाना है अच्छे से प्रेसर देना जोड़ से दबा के और अगर आपने और भी अच्छे से प्रेसर देना और भी ज्यादा तेज दबाना है तो आप इस पेशनट को तरद होता तो उसके थेखान लीज़ विल्कुल में तैयों ओर लीयों देखें यह स्थेरा वान टू थ्री तीन बार बिल्कुल श्रेट फिर तीन बार साइड में फिर वापिस तीन बार सिद्धे ये वान टू थाइए नेक्स पॉइंट है हमारा ओरगन क्लियराइंस में आपने क्या करना है हतेल आपेली की साहिता से यह पूरी पीट पर आपने निक्छे से उपर कि असवारे हैंऐ है एक लिए पर उपर से करेंगे रूप से निचे सों वपर से निचे मिच्चे नीचे गर को अगला ट्रीटमेंट के मिले रहेंगे कंदे से चलना है इस तरह से वन करत नो जो करना है दोनों हाथ जो है नाभी पर रखेंगे नीचे पेशेंट के हतेली उपर की तरफ रहेंगी नाभी की तरफ ऐसे ही कंदे से निच्चे की तरफ वान दबाओ जाते नहीं देना है अलके अलके दबाओ के साथ में त्री यह हो गया आपका डॉंचोड रहे हैं अगला पॉइंट है कैप पॉइंट कैप फ्री यानि कि जो गुटने की जो नीक है पर उनको प्री करना है तो किस तरह से में जरी और दोन तरपके राइट लैफ्राइट मोव करेंगे एक से दो मिनट तक इस तरह से करेंगे हुआ कि अपड़ाउन उपर देच्ष पर से नीच्चे स्पर उपर से नीच्च्छ से उपर इस तरह से डरीला करेंगे चाहर निंज खwelाइट वोंपर नीचे लाइब यूटेज़ नसे प्रूंपर नीचे लेफट इसको चार ओतरफ घुना अपयो चंप सेको लूज करेंगे लागण करने के बाद में फिर इसको बुटनेगी के इसके दोंडों तरफ ऐसे हाथ रखें अलग between 25 वार इसको earlier टory घ्रब करेंगे अच्छे से तो बीट से 25 वार इसके दोंडों तरफ करेम 막 करें फिर उपर नीचे 20-25 बार ऐसे रब करेंगे इसको अच्छे से 20-25 बार इस तरफ रब करने के बाद में फिर गुटने के उपर से दोन्नों तरफ हतेली से मसल्स को निच्छे के तरफ फीचते वे गुटने को बिल्गुल रिलाक्स करेंगे अच्छे से इसको रिलेक्स करने के बाद में जो पीर के ठाइस के मसल्स हैं इसको उपर की तरफ खिचे हैंगे वान टू थ्री ऊक्त सवी और फुड़ा संप्र से ऊच्छ से ऊपर से थे खोर्टर से त England अच्छ से और थोड़ा था पुर्ट नीचरनि त्सेरी इसको तीनसे चारोल इस तरह से मसल्स को उपर की तरफ किच जोसे मुटने मढी थी बैक साइड में है उंगली की सायत से को को बिल्कुल जो नीचे गुछे बन जाते ना गुटने की निच्छों को रिलीज करेंगे एक जगे से दूसरी जगह पर हटाते वे लगाते इसको गोल गोल गुमा के गुटने को अच्छी तरह से रिलेक्स कर लेंगे कि तो यह आपका जो है क्याप्री पॉइंट हो गया